Hello Friends, Welcome to Great Indian Khajana दोस्तों देश के सबसे बड़े सरकारी बैंक भार्टे स्टेट बैंक ने Senior Citizen के लिए Fixed Deposit को लिकरके एक नई स्कीम लाँच किया है State Bank of India ने Senior Citizen के लिए SBI We Care Deposit स्कीम को लाँच किया है SBI We Care Deposit में अब Senior Citizen अगर Fixed Deposit कराते हैं तो उनको 0.30% जादा ब्याज मिलेगा अगर कोई Senior Citizen Fixed Deposit कराता है तो जो Fixed Deposit का Rate of Interest चल रहा होता है हमेशा Senior Citizen को उस Normal Rate of Interest से आदा परसेंट जादा ब्याज मिलता है आदा परसेंट यानि 0.50% जादा ब्याज Senior Citizen को मिलता है अब इस Scheme के अंतरगत अगर आप Fixed Deposit कराते हैं तो आपको 0.30% और जादा ब्याज मिलेगा यानि टोटल अगर देखा जाए तो 0.80% Senior Citizen को जादा ब्याज मिलेगा जिसमें 0.50% उनको जो Regular हमेशा जादा ब्याज मिलता है और 0.30% SBI V Care Deposit Scheme के अंतरगत उनको मिलेगा तो टोटल 0.80% उनका जादा ब्याज बनेगा SBI V Care Deposit के कुछ Turns and Condition है आए उनके बारे में जान लेते हैं इस Scheme में आपको Minimum 5 Year के लिए Investment करना होगा अगर आप 5 साल से कम का Investment करते हैं तो आप इस Scheme का फाइदा नहीं उठा पाएंगे इसमें आपको Minimum 5 Year और आप Maximum 10 Year के लिए Investment कर सकते हैं इस Scheme की Last Date है 30 September 2020 30 September 2020 के बाद ये Scheme applicable नहीं होगी इसकी Starting Date है 12th May 2020 and Last Date 30 September 2020 जब Senior Citizen इसमें Fixed Deposit कराते हैं तो जो उनका ब्याज है वो उनको Monthly, Quarterly, Half Yearly या फिर Maturity के टाइम पूरा एक साथ जैसे वो चाहे वैसा ले सकते हैं तो जब आप इसमें इन्वेस्मेंट करेंगे तो आपको पहले ही बताना होगा कि आप किस तरह से अपना ब्याज लेना चाहते हैं अगर आपके पहले से कोई Fixed Deposit चल रही है, existing Fixed Deposit है तो उसमें ये Scheme applicable नहीं होगी ये Scheme सिर्फ अगर आपको नई FD open कराते हैं उसमें या फिर आपके कोई FD mature हो गई है उसको renew होना है उसमें ही applicable होगी तो दोस्तों ये थी SBI की VK Deposit Scheme जो especially senior citizen के लिए launch की गई है अगर ये वीडियो आप लोगों के लिए useful है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजेगा इस वीडियो को शेयर करिएगा अपने कमेंट जरूर करिएगा थैंक्स पर वाचिंग